बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel cooking and vlogging. I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। आज हम बनाएंगे गर्मियों के लिए तीन खास ड्रिंक
जिसे पीकर आपको बहुत राहत फील होगा। सबसे पहले हम नींबू पुदीने का शरबत बनाएंगे। ये शरबत बस दो मिनट में और बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बनकर रेडी हो जाता है। तो आइए इस शरबत को बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पर मैंने लिया है पुदीना, इसे मैंने साफ़ करके धोकर एक बाउल में रख लिया है और मैं इसे कप से नाप कर आधा कप पुदीना लूँगी, क्योंकि हम दो गिलास का शरबत बना रहे हैं। तो दो गिलास शरबत बनाने के लिए यहाँ पर हमें आधा कप पुदीना चाहिए। और अब मैं लूँगी एक मिक्सर का जार और ये आधा कप पुदीना मिक्सर के जार में डाल दूँगी। और मैं डालूँगी टू टेबल स्पून शक्कर। और इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए इसमें मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून काला नमक और हाफ़ टी स्पून ही हम डालेंगे इसमें भुना ज़ीरा पाउडर। और यहाँ पर मैंने लिए है कुछ आइस क्यूब और इसे मैंने क्रश कर लिए हैं। और अब मैं थोड़े से क्रश किए हुए आइस डाल दूँगी, आप चाहें तो क्यूब भी डाल सकते हैं। और आइस डालने के बाद मैं इसे बारीक पीस लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे बिल्कुल बारीक पीस लिया है। और अब हम लेंगे एक बाउल और इसके ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसे छन्नी में छान लेंगे अगर, ताकि पुदीने का थोड़ा भी क्रश हो तो निकल जाए। हम इसे बिना छाने भी पी सकते हैं, पर मैं यहाँ शरबत बना रही हूँ इसीलिए मैं इसे छान लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे छान लिया है। और इसे छानने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है हाफ टी स्पून नमक और मैं डालूँगी वन टेबल स्पून लेमन जूस। और इसे डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने लिए हैं दो गिलास और इसमें मैं डाल दूँगी कुछ आइस। और हमने जो अभी ये शरबत रेडी करके रखा है उसे डाल देंगे। तो ये देखिए दोनों में मैंने आधा आधा ये शरबत डाल दिया है। और इसमें अब हम डालेंगे ठंडा पानी। और यहाँ पर मैंने लिया है कुछ नींबू के स्लाइस और मैंने इसे बीच में से कट कर लिया है। अब हम इसे गिलास में लगा देंगे। तो ये हमारा नींबू पुदीने का शरबत बनकर रेडी हो चुका है। ये हमें गर्मी में बहुत राहत देगा। अक्सर हमें गर्मी में कुछ ठंडा ठंडा पीने का दिल करता है, तो आप इस तरह से नींबू पुदीने का शरबत ठंडा ठंडा बना कर पिएँ तो आपको ये गर्मी में उल्टी, मतली, उलझन जैसी समस्याओं से भी राहत मिलेगी। और पुदीना हमारे डाइजेशन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो आइए अब हम दूसरी ड्रिंक बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने दो कुकुम्बर लिए हैं और इसे मैं छील लूँगी और छीलने के बाद इसे टुकड़ों में कट कर लूँगी। और अब कुकुम्बर को छीलने के बाद मैंने इसे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। और टुकड़ों में कट कर लेने के बाद अब मैं लूँगी एक मिक्सी का जार और उसमें मैं सारे कुकुम्बर डाल दूँगी। और इसमें मैं डालूँगी वन टीस्पून काला नमक और वन टेबल स्पून नींबू का रस। और यहाँ पर मैंने थ्री टेबल स्पून शक्कर डाला है। और अब इसमें मैं एक कप पानी डालकर बारीक पीस लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे बारीक पीस लिया है। और अब मैं एक बाउल लेकर इसके ऊपर छन्नी रखूँगी और इसे छन्नी से छान लूँगी।
और कुकुम्बर को छान लेने के बाद अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप के करीब ठंडा पानी। और ठंडा पानी डालने के बाद मैं इसे एक दफ़े मिक्स कर लूँगी। और ये कुकुम्बर का शरबत बनकर रेडी है। और यहाँ पर मैंने लिया है गिलास और उसमें मैं डाल रही हूँ कुछ आइस क्यूब। आइस क्यूब अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और सब में मैंने दो दो आइस क्यूब डाल दी है और इसमें अब मैं डालूँगी कुकुम्बर का शरबत। तो ये देखिए, मैं सारे ग्लास में कुकुम्बर का शरबत डाल दूँगी। तो ये देखिए, हमारा खट्टा मीठा ठंडा ठंडा कुकुम्बर का शरबत बनकर रेडी है। तो आप गर्मी में इस ड्रिंक को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताएँ कि आपको मेरी ये ड्रिंक कैसी लगी। इस तरह से आप कुकुम्बर का शरबत और नींबू और पुदीने का शरबत बनाकर पिए, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली ड्रिंक है। ये और पसंद आने के साथ साथ इस ड्रिंक के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। ये गर्मी में हमें बहुत ही ज़्यादा गर्मी से राहत देगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक के बटन को ज़रूर क्लिक करें और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें।
तो ये लीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी टेस्टी और Healthy Healthy drinks बनकर रेडी हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आज हम बनाएंगे सिक्स के जी रूह अफ़ज़ा की रेसिपी। गर्मी में अगर कुछ हमें ठंडा ठंडा पीने मिल जाए तो क्या बात है। दिन भर रोज़ा रखने के बाद इफ्तार में अगर हमें रूह अफ़ज़ा मिल जाए तो हमारे दिन भर की थकान दूर हो जाती है, हमें बड़ा ही सुकून मिलता है। हम बड़ी आसानी से घर में रूह अफ़ज़ा सिरप बना सकते हैं। वीडियो फुल वॉच कीजिएगा तो आपको सारे स्टेप आसानी से समझ में आ जाएंगे। आप भी बड़ी आसानी से घर में रूह अफ़ज़ा सिरप बनाकर इसे छः महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए फटाफट से रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले ली हूँ, मैं इस बर्तन के मेजरमेंट से रूह अफ़ज़ा बनाऊँगी ताकि हमारा रूह अफ़ज़ा बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बने। तो यहाँ पर मैंने शक्कर के तीन पैकेट को कट करके डाल दिया है और तीन किलो शक्कर में ये पतीली बिल्कुल भर गई है, बराबर है। तो इसी नाप से हम पानी भी डालेंगे ताकि हमारा रूह अफ़ज़ा बिल्कुल परफेक्ट बने, ना ही ज़्यादा गाढ़ा बने और ना ही ज़्यादा पतला। और अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और उसमें ये सारी शक्कर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन किलो शक्कर डाल दी है और तीन किलो शक्कर बचा के रखी है और एक पतीली भरकर हम पानी भी लेंगे। जिस बर्तन से हमने शक्कर नापी है उसी बर्तन में हम पानी भी नाप कर लेंगे। तो ये देखिए, एक पतीली शक्कर थी तीन किलो और इसी नाप से मैंने ये पानी भी लिया है भरकर। तो इसमें से आधे से कम पानी मैं इस पतीले में डाल दूंगी और जो पानी इसमें बचेगा आधे से ज़्यादा उसे मैं रख दूंगी गर्म होने के लिए। तो दूसरे चूल्हे पे मैंने पानी को गर्म करने के लिए भी रख दिया था और यहाँ पर मैंने दो टेबल स्पून गोंद को पानी में भिगा दिया था और उसे भी मैं ऐड कर दूंगी। और हम चम्मच से शक्कर को चलाते रहेंगे ताकि शक्कर नीचे लग ना जाए। तो इसे हम चलाते हुए शक्कर को गला लेंगे। तो अब ये शक्कर गल चुकी है और हमने जो पतीले में बचा हुआ पानी गर्म करने के लिए रखा था उसे थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, इसे बड़े बर्तन में ही बनाइएगा। जब हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते हैं तो ये ऊपर आता है।
इसीलिए इस सिरप को बड़े बर्तन में ही बनाइए और ये स्टेप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे हमारी रूह अफ़ज़ा सिरप बहुत ही थिक, बिल्कुल रूह अफ़ज़े की तरह गाढ़ी बनकर रेडी होगी। तो अब ये पानी पूरा मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें हम शक्कर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर जो तीन किलो बचा के हमने शक्कर रखी है उसे ऐड कर देंगे। शक्कर डालने के बाद इसे हमें चम्मच से चलाते हुए मिक्स कर लेना है। शक्कर डालने के बाद हमें इसे छोड़ना नहीं है, चम्मच से चलाते हुए इसे मिक्स कर लेना है, वरना शक्कर नीचे लग सकती है। तो अब देखिए ये शक्कर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब शक्कर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, इसमें एक बॉइल्ड आ चुका है। इसमें मैंने वन टेबल स्पून नमक ऐड कर दिया है और एक टेबल स्पून से कम पौना टेबल स्पून मैंने इसमें सिट्रिक एसिड ऐड की है। सिट्रिक एसिड डालने से हमारी सिरप क्रिस्टलाइज नहीं होगी और कभी सिट्रिक एसिड ना मिले तो इसमें आप लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब इसमें हम कलर के लिए ऐड करेंगे two tablespoon red food colour. उस two tablespoon red food colour लेकर उसमें वन टेबल स्पून मैंने पानी ऐड किया है और उसे अच्छे से मिक्स करके इसे मैंने सिरप में डाल दिया है और इसे मिक्स करने के बाद मैं इसे ठंडा कर लूँगी। तो अब ये ठंडी हो चुकी है सिरप। अब इसमें हम खुशबू के लिए चार टेबल स्पून रोज़ वाटर ऐड करेंगे और वन टीस्पून से थोड़ा सा कम केवड़ा एसेंस ऐड करेंगे। केवड़ा एसेंस थोड़ा कम ही ऐड करिएगा, ज़्यादा होने से ये हमारा सिरप कड़वा भी हो सकता है। इसे ऐड करने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैं आपको इसकी थिकनेस भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये कितनी ज़्यादा थिक सिरप बनकर रेडी हुई है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए, मैं आपको छन्नी की हेल्प से भी इसकी थिकनेस दिखाती हूँ। देखिए ये कितनी गाढ़ी सिरप बनकर रेडी हुई है। छन्नी से भी कितना स्लोली ड्रेन हो रही है। इससे समझ में आता है कि हमारी ये रूह अफ़ज़ा सिरप कितनी थिक बनकर रेडी हुई है, बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी होती है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने छः बॉटल बनाकर रेडी कर ली है रूह अफ़ज़ा सिरप की और मैं आपको रूह अफ़ज़ा सिरप बनाकर भी दिखाती हूँ। इस बहुत थोड़ी सी सिरप हमें इसे ग्लास में ऐड करनी होती है और इसमें हम अब ऐड कर देंगे पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दूसरे ग्लास में भी मैंने रूह अफ़ज़ा सिरप ऐड किया है और उसमें मैं ऐड कर दूंगी दूध और इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी। इसमें आप सब्ज़े के बीज भी ऐड कर सकते हैं और ये हमारा रूह अफ़ज़ा सिरप बनकर रेडी हो गया है। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ड्रिंक बनकर रेडी होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।